7,26,000 रुपे की spelling क्या होती है और 7,26,000 रुपे को चेक पर लिखने का सही तरीका क्या होता है यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 7,26,000 रुपे को इंगलिश में हम 7,26,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम अकाउंट पर चेक देना चाते हैं तो चेक के सबसे उपर कॉर्नर में हम अकाउंट पर लिखेंगे फिर जहां पर पर ABC नेम लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस परसन या कंपनी का नेम लिखेंगे जिससे आप चेक देना चाते हैं नीचे आप लिखेंगे 7,26,000 रुपीज और इसके स्पेलिंग होती है क्योंकि आप हिंदी या इंग्लिश किसी एक बाशा में ही चेक परें और आइटेंट साइट में जो बॉक्स दिया हुआ है उसमें 7,26,000 रुपे को अंको में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 7,2,6 फिर तीन बार आपको 0 लगानी है और उसके नीचे जहां आपका न आइने रखते हैं